नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम लोग विचलनी समस्याओं में क्या करेंगे, एक से एक से अधिक स्वतंत्र चरों के फलनों पर आश्रित फलनक, इसके बारे में जानकारी लेंगे। ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए Euler-Ostrogradsky समीकरण का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं, जिसको आयलर और ओस्ट्रोग्रेडस्की ने मिलकर मेकिंग किया था। आइए देखें ये क्या होता है। एक से अधिक स्वतंत्र चरों के फलनों पर आश्रित फलन या फलनक, जैसे कि आपको यहां पर दिया है, देखिए you x Y, यहां एक्स है, वाई है, यू है, you x है, यू वाई है, U X X, U X Y, U Y Y, D X. तो ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, हल करने के लिए आयलर और ग्रे है ना ओस्ट्रोग्रेडस्की, ओस्ट्रोग्रेडस्की आयलर समीकरण, ओस्ट्रोग्रेडस्की समीकरण दोनों को मिलाकर Euler-Ostrogradsky समीकरण के नाम से जानते हैं। यह होता है F U del by del X F U X minus del by del Y F U Y. बस इस ढंग से है ना, प्रथम अवकलज ये जो है क्या होता है, निगेटिव होता है, बाकी सभी पॉजिटिव होते हैं प्यारे बच्चों। तो देखिएगा del two U del two upon del X square F U X X. तो हम लोग इस समीकरण को क्या करेंगे, उपयोग करेंगे ऐसे प्रश्नों के लिए। हम इसी को Euler-Ostrogradsky समीकरण के नाम से जानते हैं। आइए इसके लिए क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों। पहला क्वेश्चन आपको सीन हो रहा है, देखिएगा। फलन आई you x Y है ना, डबल इंटीग्रेशन डी क्षेत्र डी में दिया है, del U upon del X whole square del U upon del Y whole square D X D Y के लिए Euler-Ostrogradsky समीकरण ज्ञात कीजिए। यू के मानों को डी के है ना परिसीमा पर नियत की गई है। आइए हम लोग यहां पर देखते हैं आपको क्या मिलता है। देखिएगा बच्चों, तो जो दिया है, क्या दिया है देखिए, हम इसको है ना फलनक एफ यहां पर राइट कर सकते हैं, F is equal del U upon del X square plus del U upon del Y square, या ऐसा इसको लिख सकते हो you x square और यू वाई स्क्वायर। अब हम इसके लिए लेंगे Euler-Ostrogradsky समीकरण। तो क्या कीजिएगा इसका, इसका होगा F U minus del by del x F U x minus del by del y F U y plus del two upon del x square F U x x plus del two F upon del x del y F U x y plus del two F upon del y square F U y y is equal zero. ये आपका आ गया आयलर एस्ट्रो है ना ओस्ट्रोग्रेडेस्की समीकरण। अब समीकरण एक का, समीकरण एक का क्या कीजिएगा, U U x U Y U x x U x y U y y के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, के सापेक्ष क्या करेंगे, आंशिक अवकलन करेंगे। अब आंशिक अवकलन करेंगे तो केवल you x और यू वाई का आएगा, बाकी तो सब जीरो है। तो you x हम, हमको कितना मिला, ये देखो, यदि मैं इसको यहां पर इसको क्या करूं, you x में चेंज करूं, कर देते हैं, क्या आता है देखते हैं। इसको मैं राइट कर सकता हूं you x square plus इसको मैं राइट करता हूं यू वाई स्क्वायर। इसी के बेस पर हम लोग क्या कर लेंगे, इसको अवकलन कर लेंगे। तो एफ यू, एफ यू क्या मिला आपको, जीरो मिला। एफ यू एक्स क्या मिला आपको, टू you x मिला। एफ यू वाई क्या मिला आपको, टू you वाई मिला। F x x sorry F U x x क्या मिला, जीरो मिला। एफ यू एक्स वाई क्या मिला, जीरो मिला। F F Y U Y Y क्या मिला, जीरो मिला। अब उपरोक्त मानों को कहां रखिएगा, समीकरण दो में। उपरोक्त मानों को समीकरण दो में रखने पर रखो। तो एफ यू क्या पाया आपने, zero, del by del x ये आपने क्या पाया, टू, यहां पर कितना आया u x minus del by del y two u y आपने पाया, प्लस बाकी जितने भी आए हैं ये सब जीरो आपने पाया है। ये देखिए, तो आयलर ग्रेड है ना ओस्ट्रोग्रेडेस्की समीकरण से हमने पाया ये पूरा जीरो। केवल क्या है देखो, टू को हटाइएगा तो del by del x u x, del by del y u y is equal zero. तो इसको हम क्या राइट करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो you x x plus ये हो गया यू वाई वाई। इसको हम कहते हैं लाप्लास समीकरण, जो एक क्या है, जो एक लाप्लास क्या है, समीकरण है। यानी हम इसको और क्या राइट कर सकते हैं, you x x को del two u upon del x square, del two u upon कितना, डेल वाई स्क्वायर। तो यही हमें ज्ञात करना था प्यारे बच्चों, यही क्या है, चरम है। ठीक है, यही क्या है, चरम है। तो हमें जब भी u x u y u x x x u y y और you x Y दिया है तो हम Euler-Ostrogradsky समीकरण यूज करेंगे, जिसको कि अभी हमने आपको बताया है। ठीक है बच्चों, बस इसी ढंग से बने रहें, पढ़ते रहें, देखते रहें प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये भी उसी का है, हमें यहां पर दिया है, ये देखो J Z x y double integration D क्षेत्र है, प्रांत है, del two z upon del x square whole square plus del two z upon del y square whole square plus two del z upon del x del y whole square minus two z f x y d x d y. तो हमें इसका चरममानी फलन ज्ञात करना है। ठीक है, चलो यहां पर मान लेते हैं मैं एफ इज इक्वल क्या दिया हमको, पहले तो पूरा राइट कर ले, del two z upon del x square whole square हो गया बच्चों, फिर del two z upon del y square ये हो गया होल स्क्वायर, और two del two z upon del x del y whole square minus two z f x y, ये आ गया आपको मिल गया। अब इसको मैं बदल देता हूं, इसका मतलब क्या होता है, you x x square, इसका मतलब होता है यू वाई वाई स्क्वायर, इसका मतलब होता है two u x y square minus कितना two z f of x y. अब हम इसके लिए क्या करेंगे, Euler-Ostrogradsky समीकरण राइट करेंगे। चलो राइट करते हैं प्यारे बच्चों, Euler-Ostrogradsky समीकरण क्या आएगा, F u del by del x F u x del by del y F u y plus del two एक upon del x square F u x x plus del two F del two upon del x del y F u x y plus del two upon del y square F u y y is equal कितना जीरो। ये है ओस्ट्रोग्रेडेस्की समीकरण। ये आपको मिल गया समीकरण नंबर कितना दो, आपको मिल गया समीकरण नंबर दो। अब क्या कीजिएगा, समीकरण एक का, ये देखिए समीकरण एक का, ये समीकरण नंबर एक, you x, पहले u, u, u x, u y, u x x, u y y, u x y के रिस्पेक्ट में, के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, चलो करते हैं। अब देखिए जो समीकरण एक है उसको देखिएगा, u तो कहीं पर दिख रहा है क्या? नहीं है। ये क्या होगा, एफ यू जीरो होगा, u के रिस्पेक्ट में कीजिएगा, कहीं तो u नहीं है। अब दूसरा F u x, u x भी नहीं है, F u y, u y भी नहीं है कहीं भी। अब देखो एफ यू एक्स एक्स है, बिल्कुल है, एफ यू एक्स एक्स, इसके लिए देखो तो टू you x x आएगा, क्या आएगा टू you x x, और एफ यू एक्स वाई है तो यह भी आएगा टू एक्स वाई, और ये हो जाएगा यू वाई वाई है तो यह भी स्क्वायर है तो ये टू वाई वाई हो गया। ये देखो तीनों निकाल लिया, ये भी आ गया, डबल आ गया सभी, इसमें आएगा फोर, टू है ना, इसमें आएगा फोर बच्चों, एक्स वाई में आएगा ये फोर आएगा, पहले से कितना है टू है तो फोर हो जाएगा, ठीक है। एक बार और चेक कर लो, हाँ ठीक है बिल्कुल। अब आगे बढ़ते हैं, समीकरण दो में उपरोक्त मानों को समीकरण दो में रखने पर रखो, चलो रखिए बच्चों, क्या क्या आया है देखिए। एफ यू का value zero, del by del x zero, del by del y zero plus del two upon del x square, ये कितना है two u x x plus del two upon del x del y, ये है four u x y plus del two upon del y square, ये है two u x sorry u y y is equal zero. तो यहां पर जो मिल रहा है देखो टू को हटाइएगा तो क्या पाइएगा, आप पाइएगा two del two del x square u x x, यहां पर आएगा टू बाहर del two del x del y, ये you x Y plus यहां से टू हटाइएगा, ये आ गया u y y is equal कितना हो गया जीरो। तो यहां से आप क्या करो, इसको डबल डिफ्रेंशिएट करो तो ये एक्स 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 चार बार आएगा, चार बार अवकलन हो जाएगा। इसका देखो एक्स वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे, ये देखिए एक्स वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो हम ये देखो del two upon del x del y है, है ना। तो यहां से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आएगा, यानी u x x y y ये आएगा। और इसका करेंगे तो क्या आएगा, u y y y y is equal zero. इसका मतलब आप इसको क्या राइट कर सकते हो, डेल टू you अपान कितना, del x power sorry four है ना, del power four x power four. इसको क्या राइट कर सकते हो, del power four del x square del y square, यानी यू रहेगा, प्लस इसको क्या राइट कर सकते हो, del power four u del power four u और डेल वाई पावर फोर। तो यही इसका क्या है, चरम है, यही इसका क्या है, चरम है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो बस इसी ढंग से काम करना है, देखना है, है ना, किस तरीके से बना है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा समतल एक्स वाई, ठीक है, में प्रांत डी को घेरने वाले एक दिए गए संवृत वक्र सी पर तानी गई न्यूनतम क्षेत्रफल का पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए फलनक क्या आएगा, इसके लिए समस्या का फलनक क्या बनेगा, S Z x y is equal D, square root करो चाहे पावर वन बाई टू रखो, जैसा करना चाहें। यदि स्क्वायर रूट करते हो तो क्या आएगा, वन प्लस यहां पर आएगा Z x square plus Z y square और ये आएगा डी एक्स डी वाई। ठीक है बच्चों, तो देखिए हमें इसका चरम ज्ञात करना है, तो यहां पर इसको क्या मान लेंगे, हम मान लेते हैं F is equal square root one plus Z x square plus one one Z y square, ये समीकरण नंबर एक। अब आयलर ग्रेस है ना ओस्ट्रोग्रेडस्की समीकरण क्या होगा, Euler-Ostrogradsky समीकरण। बच्चों पूरा लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, एक्स और वाई है तो यहीं तक लिखिएगा। तो इसके लिए क्या आ जाएगा, इसके हिसाब से एफ यहां पर आएगा, देखो एफ ये हो जाएगा z minus del by del x, ये हो जाएगा F z x minus del by del x F Z Y, और बाकी डबल वाला तो है ही नहीं तो इसको जीरो कर दो सीधा, ये हो गया। अब समीकरण एक का जेड, जेड एक्स व जेड वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर क्या मिलेगा आपको, एफ जेड मिलेगा जीरो, एफ जेड एक्स मिलेगा one upon two root one plus z x square z y square और इसका आएगा टू जेड एक्स। इसका मतलब आपने पाया z x upon square root one plus z x square z y square. इसके बाद एफ जेड वाई, ये देखो one upon two square root one plus z x square z y square और यहां पर आएगा टू जेड वाई। टू से टू कैंसिल कीजिएगा तो आप पाइएगा कितना जेड वाई अपान कितना square root one plus z x square plus कितना जेड वाई स्क्वायर। अब इन दोनों का मान क्या करेंगे, रखेंगे, कहां रखेंगे, समीकरण दो में। तो समीकरण दो में रखिएगा, ये देखिए समीकरण दो में रखने पर क्या पाएंगे भाई, एफ जेड जीरो हो गया, डेल बाई डेल एक्स ये आ गया z x upon square root one plus z x square z y square और minus del by del y यहां पर आएगा z y upon square root one plus z x square z y square. अब देखो हमें इसको एक्स के रिस्पेक्ट में क्या करना है, है ना, पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है, केवल जेड एक्स का होगा बस। तो माइनस को प्लस कर देता हूं क्योंकि दोनों माइनस है। अब मैंने क्या किया, यहां पर हर का वर्ग लिया, तो ये स्क्वायर हो गया बच्चों, ये देखिए रूट हटेगा। यहां पर देखो हर वैसी z x square z y square और अंश का एक्स के रिस्पेक्ट में जेड एक्स एक्स हो गया, माइनस इसका होगा one upon two root one plus z x, ये देखिएगा one plus z x square z y square और अच्छा यहां पर जेड एक्स आएगा पहले से, है ना, इसको वैसे ही रखेंगे, दूसरे का करेंगे तो one upon two root one plus z x square z y square और जेड एक्स के स्क्वायर का टू जेड एक्स, ये देखिएगा टू जेड एक्स और जेड एक्स का करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो जेड एक्स एक्स हो गया। सेम वैसी यहां पर भी होगा सेम, तो ये प्लस हो जाएगा, इसका भी वही आएगा बच्चों one plus z x square z y square same same one plus square root में z x square z y square और इसका हो गया z y y minus z y, इसका हो गया one upon two root one plus z x square z y square, ये देखिएगा, और ये आएगा टू जेड वाई और जेड वाई वाई। अब देखो एलसीएम लेंगे इसको, देखो ध्यान देना, एलसीएम लेंगे तो ये रूट आएगा और नीचे आ जाएगा, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा, और नीचे वाले हटा दो सीधा सीधा, रूट लेंगे तो one plus z x square z y square ये आ गया, और यहां पर आ गया जेड एक्स एक्स माइनस इसका कितना आ गया, टू से टू कैंसिल हो गया बच्चों, यहां से टू से टू कैंसिल हो गया, इसका आएगा जेड एक्स स्क्वायर और ये आएगा जेड एक्स एक्स, ये देखो, और नीचे जो आएगा, चलो एक बार लिख ही देते हैं इसको, ये हो जाएगा जेड वाई स्क्वायर का पावर थ्री बाई टू आ जाएगा। सेम यहां भी वही होगा, one plus z x square z y square, यहां पर आएगा जेड वाई वाई और माइनस जेड वाई स्क्वायर और जेड एक्स एक्स एक्स, नीचे हमारा सेम आएगा। अब देखो मैं इसको जीरो कर देता हूं पूरा कंप्लीट, एलसीएम लेकर नीचे वाले को त्रिगुना करके हटा देता हूं, तो मुझे क्या मिला, यहां पर मिला बच्चों z x square z y square, एक बार लिख ही देते हैं z x x z x square, यहां पर जेड एक्स एक्स, फिर plus one plus z x square z y square और यहां पर जेड वाई वाई माइनस कितना जेड वाई स्क्वायर और z y y is equal कितना जीरो। अब कुछ कैंसिल होता है तो कैंसिल करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं बच्चों, z x z x square, ये देखो, या एक काम करो जेड एक्स एक्स को बाहर किया मैंने, यहां पर क्या बचा, ब्रैकेट में z x square z y square minus z x square बचा। यहां पर देखो वही जेड वाई वाई को कॉमन निकालिएगा तो आप one plus z x square z y square minus z y square पाइएगा। तो एक में वाई वाला कटेगा और एक में एक्स एक्स वाले कटेगा। तो हमने पाया z x x one plus z y square और यहां पर ये जेड वाई वाई और one plus z x square. इसको और आगे करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज यही क्या है, फलनक का चरम है, यही फलनक का चरम है। ठीक है प्यारे बच्चों, बस इसी ढंग से आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। ठीक, चलिए बच्चों देखते हैं आगे। ये देखिए अब निर्देशांक रूपांतरण के अंतर्गत आयलर समीकरण की निश्चितता। मान लो एक फलनक दिया है I y x a to b f x y y dash d x. यहां पर क्या करते हैं, स्वतंत्र चर एक्स तथा वाई को यू और वी में प्रतिस्थापन करते हैं तो हमको समीकरण का रूप इस तरीके से मिलेगा, यानी एक्स वाई वाई डैश जो है यू वी वी डैश में बदल जाएगा डी यू। तो इसके लिए हम आयलर समीकरण लेंगे five v minus d by d x five v dash, sorry d by d u five v dash is equal zero. तो बच्चों इस ढंग से जो है क्वेश्चन इसको देखना है। देखिए पहला दिया है हमको I y of x integration zero to log two e power minus x y dash square e power x y square और ये हो गया डी एक्स। यहां पर एफ का वैल्यू निकालिए पहले, minus x y dash square e power x y square. सबसे पहले इसके लिए आयलर समीकरण की बात कर लेते हैं। तो आयलर समीकरण इसके लिए क्या जानते हो आप, इसके लिए आप जानते हो यदि एक्स है तो ये क्या आएगा, यहां पर एफ वाई सॉरी हाँ ये कितना हो जाएगा एफ वाई माइनस कितना डी वाई डी एक्स और ये आ जाएगा f y dash is equal zero. ठीक, अब समीकरण एक का क्या करेंगे, समीकरण एक का वाई व वाई डैश के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, चलो करें तो इसका आंशिक अवकलन कीजिएगा तो क्या पाएंगे, यहां पर एफ वाई इज इक्वल कितना मिलेगा आपको, यहां पर, यहां पर आएगा minus two y e power कितना एक्स और f y dash is equal क्या मिलने वाला है, यहां पर आएगा two y dash e power कितना माइनस एक्स। अब इन मानों को रखिए, इसको समीकरण नंबर दो मान लीजिए। अब समीकरण दो में रखिएगा तो समीकरण दो में रखेंगे क्या मिलने वाला है, देखिएगा minus two y e power कितना x minus d by d x, ये देखो ये आ जाएगा two y dash e power minus x is equal zero. अब इसको अवकलन कीजिए, मैं टू को हटा देता हूं, माइनस को भी हटा देता हूं, तो ई पावर एक्स और ये y e power x plus पहला वैसी दूसरे का अवकलन तो ई पावर एक्स का minus e power minus x, ये देखिएगा minus e power minus x plus दूसरा वैसी पहले का अवकलन एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो कितना आएगा, वाई डबल डैश आएगा, इज इक्वल कितना जीरो। अब इनमें देखो यदि मैं ई पावर माइनस एक्स को हटाना चाहता हूं तो क्या करेंगे, नीचे ले जाकर कैल्शियम लेंगे तो क्या मिलेगा, y ई पावर एक्स और एक्स और आएगा तो टू एक्स हो जाएगा, और यहां से y डैश और ये प्लस कितना हो गया y double dash is equal zero. तो आपने जो पाया ये y double dash minus y dash plus two e power कितना x is equal zero, ये समीकरण नंबर तीन। अब हम इसको प्रतिस्थापित करेंगे, प्रतिस्थापन लेंगे। इसके लिए हम लोग लेते हैं u is equal log x और v is equal कितना y। तो यहां पर यदि हम देखें तो x is equal कितना होगा, x is equal e power u, है ना। और इसके लिए आप यहां पर चेंज करोगे, यहां पर v डैश करेंगे तो y डैश होगा, ठीक। और लिमिट भी बदलेंगे तो लिमिट के लिए आपको, है ना, तब जो फलनक का रूप होगा, फलनक क्या मिलेगा, i, आप डायरेक्ट लिख देना vu is equal आपको मिलेगा, यहां पर रखेंगे तो ये आ जाएगा e पावर माइनस एक्स जो है यहां पर आएगा v डैश स्क्वायर माइनस कितना v स्क्वायर, और ये हो जाएगा du, ये बदल जाएगा। अब इसमें बदलने के बाद इसको आप मान लो फिर से f, ये आ गया v डैश स्क्वायर माइनस कितना v स्क्वायर, ये बन गया समीकरण नंबर कितना चार। अब इसका f मानने के बजाय इसको एक काम करो फाइव मान लो, बेस्ट रहेगा क्योंकि f मान चुके हो आप। अब समीकरण माने आयलर का समीकरण क्या बनेगा इसके हिसाब से, आयलर समीकरण, आयलर समीकरण ये बनेगा फाइव वी माइनस यहां पर आएगा d by d u, u में बदल गया देखो डी यू, तो d by d u ये आएगा five v dash is equal zero. अब क्या कीजिए, ये समीकरण नंबर कितना हो गया पांच, समीकरण पांच, समीकरण चार का V व v dash के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, चलो करो, आंशिक अवकलन करने पर क्या करेंगे, आपको मिलेगा फाइव we is equal कितना, two minus two v dash, sorry minus two v और five v dash is equal कितना, टू वी डैश। चलो रख दो, समीकरण पांच में रखो, पांच में रखने पर क्या मिलेगा बच्चों, आपको मिलेगा माइनस टू वी, ये देखो माइनस टू वी और माइनस यहां पर मिलेगा डी बाई डी यू और ये आ जाएगा two v dash is equal कितना, जीरो। अब इसको हटाइएगा तो आप क्या पाइएगा, ये देखिए v, v dash is equal zero, तो इससे हमको मिलना है v double dash is equal zero, यानी हमने पाया v double dash plus v is equal zero. अब सिंबॉलिक फॉर्म में लिखेंगे तो d square plus one v is equal कितना होगा, जीरो। अब देखो समीकरण का सहायक समीकरण, समीकरण का सहायक समीकरण क्या मिलने वाला है, m square plus one is equal zero. इसको आप ट्रांसफर कीजिए तो m square is equal minus one, m is equal कितना हो गया, प्लस माइनस आई। अब v में इसको राइट करेंगे तो v is equal C one e की power I U plus C two e की पावर माइनस आई यू, ठीक है ना। तो v is equal C one के जगह में क्या रखेंगे, sorry e power I U plus में होता है तो काज में होगा और माइनस में होता है तो साइन में होगा, यही जानते हैं। अब वैल्यू डाल दो, ये है ना समीकरण नंबर कितना हो गया, छह, देखिएगा, और v के जगह में रखिएगा y C one cos log x और सी टू ये हो गया साइन लॉग x। तो ये इस ढंग से ये निश्चित है प्यारे बच्चों, है ना। रूपांतरण करेंगे, ये देखो क्या बोला गया था यहां पर हमको, निश्चितता का सत्यापन कीजिए। तो आयलर समीकरण बिल्कुल दोनों में निश्चित है, बिल्कुल आना ही है, ठीक। तो इसी ढंग से काम करना है। तो इस प्रकार आयलर समीकरण निश्चित है, ऐसा राइट लिख देना, कर देना। तो बच्चों मुझे उम्मीद है आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। अब इसके बाद हमारा अगला जो चैप्टर है मूविंग बाउंड्रीज के लिए आएगा, गतिमान परिसीमाओं सहित विचलनी समस्याएं। ठीक है, तो हम जो प्रॉब्लम लाए लेकर के आएंगे नेक्स्ट में मूविंग, है ना, यहां पर बाउंड्रीज होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। आज का क्लास यहीं तक रहेगा। मुझे उम्मीद है प्यारे बच्चों मेरा ये क्लास आपको 100% पसंद आ रहा होगा। यदि क्लास अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।